Hey guys, this is Anurag और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ब्लॉक और inline elements क्या होते हैं और हम अपने वेबसाइट पे वीडियो या फिर ऑडियो कैसे इंसर्ट कर सकते हैं और साथ में उन वीडियोस का एक थंबनेल लगाना भी बताऊंगा। चलिए जान लेते हैं सबसे पहले कि ये ब्लॉक और inline elements क्या होते हैं। तो एलिमेंट्स तो आप सभी लोग जानते होंगे कि ओपनिंग टैग, बीच के कंटेंट और क्लोजिंग टैग को ही मिला के हमारा एक एलिमेंट बनता है। तो ये block elements क्या होते हैं? तो block elements में दिया गया हर एक कंटेंट हमेशा एक न्यू लाइन से स्टार्ट होता है। inline elements में आया हुआ हर एक कंटेंट कभी न्यू लाइन से स्टार्ट नहीं होता। inline elements में हमारे कंटेंट को जितनी स्पेस नेसेसरी है वो उतनी स्पेस को लेता है और बाकी स्पेस नेक्स्ट एलिमेंट के लिए छोड़ देता है। तो ब्लॉक एलिमेंट में आने वाले एलिमेंट हमारे हैं, जिसमें से पहला है हमारा पी टैग, दूसरा है एच वन टैग, तीसरा है डिव टैग और फिर आते हैं हमारे table tag, UL tag and OL, BT tag और एल आई टैग और इसके बाद हमारा आता है वीडियो टैग। ये तो हमारे कुछ बेसिक एलिमेंट्स थे जो हमारे block elements में आते हैं और भी कुछ एडवांस block elements हैं जिनके बारे में मैं अपनी नोट्स में बता दूंगा। inline elements में आने वाले एलिमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं तो inline elements में हमारे जो एलिमेंट आते हैं वो है ए टैग जो कि हमारा हाइपरलिंक के लिए होता है, फिर आता है हमारा इमेज टैग जो कि हमारी इमेजेस के लिए होता है, फिर उसके बाद आता है हमारा टेक्स्ट एरिया टैग, उसके बाद आता है हमारा map tag, then input tag, label tag, select tag, button tag, script tag और इसके बाद हमारे जितने भी टेक्स्ट फॉर्मेटिंग एलिमेंट्स हैं वो सारे हमारे inline elements में आते हैं। अभी तो मैंने अपने कुछ basic inline and block elements के बारे में मैंने बताया है और भी कुछ advance block and inline elements हैं जिनके नाम मैं आपको नोट्स में प्रोवाइड कर दूंगा। फिर इसके बाद चलिए कुछ ब्लॉक और inline elements का प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि ब्लॉक और inline elements कैसे वर्क करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे डिव टैग ले रहा हूँ। डीआईवी टैग जो होता है वो बेसिकली हमारे एलिमेंट्स का कंटेनर बनाने के लिए होता है। हम मान लीजिए हमें थ्री टैग्स ले लिया और सभी को हम एक ही एलिमेंट में रखना है तो हम उसके लिए डीआईवी टैग का यूज कर सकते हैं जो कि हमारा इन सारे एलिमेंट्स को एक कंटेनर के अंदर रख देगा। तो डिव टैग के लिए हम चलिए, जैसा कि मैंने अभी बताया था डिव टैग किन एलिमेंट्स के अंदर आता है। डिव टैग हमारा जो है वो हमेशा block elements के अंदर आता है। तो डिव टैग में अगर मैं यहाँ पे दे देता हूँ हेलो, अब देखिए यहाँ पे मैंने दो डिव टैग्स दिए और अब क्या किया है, मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर रहा हूँ तो देखिए क्या चीज हो रही है। यहाँ पे मेरे जो दोनों वर्ड्स थे वो एक के नीचे एक आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि जैसा कि मैंने बताया था जो block elements हमारे होते हैं वो हमेशा एक नई लाइन से स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पे मैंने पहला हेलो दिया था, फिर उसके बाद जो नेक्स्ट वर्ड था वो मैंने दूसरे डिव में दिया था, तो इसलिए जो मेरा नेक्स्ट वर्ड है वो नेक्स्ट लाइन से स्टार्ट हो रहा है। और यहीं पे अगर हमें चाहिए कि हमारा ये जो हेलो वर्ड है वो साथ में लिखा जाए, एक ही लाइन में लिखा जाए, उसके लिए हम लोग यूज कर सकते हैं यहाँ पे स्पैन एलिमेंट जो कि हमारा inline एलिमेंट के अंडर में आता है। तो यहाँ पे मैं हेलो लिख देता हूँ।
और यहाँ पे एक और स्पैन लगाता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ वर्ल्ड। अब क्या होगा, जैसा कि मैंने कहा हमारे जो inline elements होते हैं वो अपने कंटेंट के अकॉर्डिंग नेसेसरी स्पेस है उसको लेके बाकी स्पेस को अगले कंटेंट के लिए छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे मैं रिफ्रेश करूंगा तो देख रहे होंगे आप कि मेरा हेलो वर्ल्ड साथ में लिख के आ रहा है एक ही लाइन में। तो inline elements का यूज हम लोग कुछ इस तरीके से कर सकते हैं जहाँ पे हमें चाहिए कि हमारा जो कंटेंट है वो एक ही लाइन में डिस्प्ले करके हमें दिखाई दे। block elements का यूज हम लोग कर सकते हैं जहाँ पे हमें चाहिए हमारा कंटेंट एक नई लाइन से हमेशा स्टार्ट हो। ब्लॉक एंड inline elements में बस इतना ही। और अब चलिए बात कर लेते हैं अपनी वेबसाइट में वीडियोस और ऑडियो कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। वीडियो इंसर्ट करने के लिए हमें यहाँ पे हमें वीडियो टैग लगाना है और इस वीडियो टैग के अंदर हमें लिखना है कंट्रोल्स। ये कंट्रोल्स किस लिए है, जब हमारे पेज पे वीडियो दिखाई दे तो उस वीडियो में play button, volume button, playback speed के जो थ्री डॉट्स होते हैं, ये सारी चीजें डिस्प्ले कराने के लिए हम लोग वीडियो टैग में कंट्रोल्स एट्रीब्यूट का यूज करते हैं। अब इसके बाद हमें अपने वीडियो की सोर्स बताना पड़ेगा कि वीडियो का सोर्स क्या है, तो उसके लिए हम सोर्स टैग लगाएंगे और सोर्स टैग में हम एसआरसी देके अपने वीडियो की लोकेशन दे देंगे। तो फिलहाल यहाँ पे मेरे पास वीडियो नहीं है, अगर आपके पास हो तो आप अपने से वीडियो इंसर्ट करा सकते हैं और अगर नहीं है तो मैं आपको एक फ्री वेबसाइट के बारे में बता रहा हूँ जहां से आप फ्री में वीडियोस डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि है पिक्सल। इस वेबसाइट में आपको वीडियो से लेके फोटो तक हर एक चीज अच्छी क्वालिटी में और वो भी फ्री में मिल सकती है। तो यहाँ से मैं जल्दी से एक वीडियो डाउनलोड कर लेता हूँ और ये अब मेरा वीडियो डाउनलोड हो चुका है, तो मैं इसकी एक लोकेशन कॉपी करके यहाँ पे लिख देता हूँ डॉट एम पी फोर और इसके बाद सोर्स टैग और इसके बाद हम कर देंगे अपनी इस कोडिंग को सेव और चलेंगे अपने ब्राउजर पे। तो हम रिफ्रेश करते ही देखेंगे यहाँ पे हमारा जो वीडियो है वो पेज में आ चुका है, बट इसका साइज बहुत ज्यादा बड़ा है। तो इस साइज को छोटा करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, हाइट एंड विड्थ का यूज कर सकते हैं। यहाँ पे इसकी हाइट विड्थ देने के लिए हम लोग वीडियो टैग में आएंगे और यहाँ पे हम लोग हाइट डिफाइन कर देंगे 200 पिक्सल्स। अब देखिए हमारे वीडियो की हाइट छोटी हो गई, हमारा वीडियो छोटा सा हमें दिखाई दे रहा है और प्ले करने पे ये हमें प्ले भी होता हुआ दिखाई देगा। अब कंट्रोल्स का यूज क्यों किया था हमने, ताकि हमारे वीडियो में कुछ इस तरह से कंट्रोल बटन हमें दिखाई दें। आप अगर यूट्यूब चलाते होंगे तो आपने देखा होगा हम किसी भी यूट्यूब वीडियो पे होवर करते हैं या फिर रिफ्रेश करके जैसे ही पहुंचते हैं तो क्या होता है, हमारा वीडियो ऑटोमेटिकली प्ले होने लगता है म्यूटेड में ही। तो उस चीज को करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, यहीं पे हमें कंट्रोल्स के बाद लिखना है ऑटो प्ले और पेज दे के लिखना है म्यूटेड। सेव करेंगे और जैसे हम ब्राउजर पर जाके अपने पेज को रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे रिफ्रेश करते ही हमारा वीडियो ऑटोमेटिकली प्ले होने लगे और वो भी म्यूटेड फॉर्म में ही। चलिए हमने ऑटो प्ले म्यूटेड तो कर लिया। अब हमने अपने यूट्यूब वीडियोस में देखा होगा कि थंबनेल भी होता है, इन थंबनेल्स को हम अपने वीडियो में कैसे लगा सकते हैं कोडिंग्स के थ्रू।
इस चीज़ के लिए हम यहाँ पे एट्रीब्यूट लगाएंगे पोस्टर, और यहाँ पे हमें जो भी इमेज चाहिए उस इमेज को हम लोग इनपुट कर देंगे। तो, तो जल्दी से मैं अपने इस पोस्टर एट्रीब्यूट में एक इमेज की लोकेशन दे देता हूँ डॉट जेपीजी। सेव करेंगे और चलते हैं अपने पेज पे, और यहाँ पे मैंने अपने पोस्टर में एक इमेज की लोकेशन दे दी है। सेव करके अपने अपने वेब पेज पे चलेंगे और रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे, और यहाँ पे मैं अभी फिलहाल के लिए ऑटो प्ले म्यूटेड हटा दे रहा हूँ। अब देखिए हमने जैसे ही अपने पेज को रिफ्रेश किया तो यहाँ पे मुझे एक थंबनेल दिखाई दे रहा है। देन इसको जब प्ले करूंगा तो यहाँ पे मेरा वीडियो भी प्ले होने लगेगा। तो कुछ इस तरह से हम लोग अपने वीडियो में थंबनेल भी लगा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं ऑडियो टैग्स की, जिसकी हेल्प से हम अपने वीडियो में ऑडियो लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं ऑडियो टैग लगा देता हूँ और ऑडियो टैग में भी हमें कंट्रोल्स एट्रीब्यूट का यूज करना है ताकि हमारे ऑडियो में कुछ कंट्रोल बटन दिखाई दे हमें। देन इसके बाद सोर्स टैग एसआरसी देंगे हम यहाँ पे अपने ऑडियो की लोकेशन को बता देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक ऑडियो की लोकेशन दे दी है। तो चलिए जल्दी से जाके पेज को रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे देखेंगे आपको एक ऑडियो की क्लिप भी मिल चुकी है यहाँ पे। तो कुछ इस तरह से हम लोग अपने वेब पेज पे एक ऑडियो इंसर्ट कर सकते हैं। और यहीं पे अगर हमें चाहिए कि जैसे हमारा वीडियो ऑटो प्ले म्यूटेड हो रहा था तो हम लोग अपने ऑडियो में भी ऑटो प्ले म्यूटेड एट्रीब्यूट का यूज कर सकते हैं ताकि हमारा जो ऑडियो है वो ऑटोमेटिकली प्ले हो जाए म्यूटेड फॉर्म में। तो इसी के साथ हमारे HTML का सेशन यहीं पे होता है कंप्लीट और हमारी अगली वीडियो से हम लोग सीएसएस के बारे में पढ़ेंगे, अपने पेज को सीएसएस के थ्रू स्टाइलिंग करना सीखेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड सारी नोट्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए बघेल इंस्टीट्यूट को और करें अपने skill oriented CS and IT courses का सपना साकार। Download the app now.